एक विशाल जंगल में एक घमंडी हाथी रहता था। उसका नाम अजय था। अजय अपनी शक्ति और आकार के कारण जंगल के सभी जानवरों पर अत्याचार करता था। वह उन्हें डराता, धमकाता और उनका खाना छीन लेता। एक दिन जंगल में एक छोटी चींटी अपने घर के लिए भोजन इकट्ठा कर रही थी। तभी अजय हाथी ने उसे देखा और अपनी सूंड से उठाकर ऊंचा उठा दिया। चींटी डर से कांप रही थी। अजय ने चींटी से पूछा, तू इतनी छोटी क्यों है? तू मेरे लिए तो एक मिट्टी के कण के बराबर भी नहीं है। चींटी ने डरते हुए कहा, मैं भले ही छोटी हूँ, लेकिन मैं भी इस जंगल का एक हिस्सा हूँ। यह सुनकर अजय को गुस्सा आ गया और उसने चींटी को जमीन पर पटक दिया। चींटी गिरकर जमीन पर चोटिल हो गई। उस समय वहां से एक बूढ़ा कछुआ गुजर रहा था। उसने देखा कि अजय ने चींटी को चोटिल कर दिया है। कछुआ अजय के पास गया और बोला, अजय, तूने एक छोटी चींटी को चोट क्यों पहुंचाई? तू इतना बड़ा और शक्तिशाली है, तुझे कमजोरों पर अत्याचार नहीं करना चाहिए। अजय ने कछुए की बात अनसुनी कर दी और कहा, तू चुप रह कछुए, तू मेरी बात में दखल क्यों दे रहा है? कछुआ बोला, अजय, तू घमंड में अंधा हो गया है। तू यह नहीं जानता कि छोटी चींटी भी तुम्हारी मदद कर सकती है। अजय ने हंसते हुए कहा, एक छोटी चींटी मेरी मदद कैसे कर सकती है? यह तो मेरे पैर के नीचे कुचलने लायक भी नहीं है। कछुआ बोला, यह सच है कि तू बहुत शक्तिशाली है, लेकिन तू अकेला नहीं है। इस जंगल में हर जीव का अपना महत्व है। तू कभी भी किसी को कमजोर नहीं समझना चाहिए। अजय को कछुए की बातें समझ में आ गईं। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने चींटी से माफी मांगी और उसे अपनी सूंड पर बिठाकर उसके घर तक पहुंचाया। चींटी ने अजय को माफ कर दिया। उसने अजय को बताया कि वह एक मीठे फल के पेड़ के बारे में जानती है। अजय और चींटी उस पेड़ के पास गए। चींटी ने अजय को बताया कि वह पेड़ बहुत ऊंचा है और वह फल को तोड़ नहीं सकता। अजय ने अपनी शक्ति का उपयोग करके फल को तोड़ दिया और चींटी को दिया। चींटी ने अजय को धन्यवाद दिया और फल को अपने घर ले गई। इस घटना के बाद अजय ने अपनी घमंडी प्रवृत्ति छोड़ दी और जंगल के सभी जानवरों के साथ प्रेम और सम्मान से रहने लगा। नैतिक शिक्षा। हमें कभी भी किसी को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। छोटी छोटी चीज़ें भी बड़ी मदद कर सकती हैं। घमंड एक बुरी प्रवृत्ति है। हमें अपनी शक्ति का उपयोग दूसरों की मदद करने के लिए करना चाहिए। यह कहानी हमें सिखाती है कि हमें सभी जीवों का सम्मान करना चाहिए, चाहे वे कितने भी छोटे क्यों न हों।